आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 में File Explorer के जरिए किस तरह Performance Monitor open कर सकते हैं तो उसके लिए आपको जो है सबसे पहले File Explorer open करना पड़ेंगा मैंने File Explorer पर यहाँ पर टाइप किया तो आपको यहाँ पर File Explorer दिखाई देगा इसे आपको जो है open करना है File Explorer open हो गया है उसके बात आपको जो है जहाँ पर Quick Access लिखावा दिख रहा है इस लाइन को जो है Address Bar का जाता है File Explorer का जिस लाइन में Quick Access लिखावा आपको दिख रहा है यह लाइन जो है Horizontal Line तो इस लाइन पर आकर कि आपको जो है क्लिक करना पड़ेंगा मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आपको टाइप करना है P-E-R-F-M-O-N यह आपको टाइप करना है Address Bar में और फिर Inter का Button दबा देना है कुछ सेकन आपको वेट करना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर Performance Monitor ओपन हो गया है करने है और यहाँ अजयार करना है क्युक्त पूर्ण उनाह बड़ में